नमस्कार, मैं डॉक्टर Vipin Bansal वास्तु कंसल्टेंट। आज मैं आपको West Facing plot के बारे में जानकारी देना चाहूँगा कि आपको ऐसा प्लॉट खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। मेरे पास एक मैसेज आया है जिसमें क्लाइंट पूछ रहा है, बंसल जी मेरे को ये जगह खरीदनी चाहिए या नहीं खरीदनी चाहिए। मैं आपको कहना चाहूँगा कि आपने इस तरह की जगह कभी भी नहीं खरीदनी चाहिए। क्यों नहीं खरीदनी चाहिए? इस जगह में क्या कमी है? क्योंकि यह प्लॉट West Facing है। वेस्ट की भुजा छोटी है, ईस्ट की भुजा बड़ी है, नॉर्थ की भुजा छोटी है, साउथ की भुजा बड़ी है। ऐसे में साउथ ईस्ट का एरिया 90 डिग्री लेस हो जाता है, यानी साउथ ईस्ट का कॉर्नर बढ़ जाता है और नॉर्थ ईस्ट का एरिया 90 डिग्री प्लस हो जाता है, यानी ऐसे में नॉर्थ ईस्ट का एरिया आपका कम हो जाता है। ऐसे ही साउथ वेस्ट कॉर्नर भी 90 डिग्री प्लस हो जाता है, तो ऐसा होने से साउथ ईस्ट कॉर्नर बढ़ जाता है। यदि आपके लेफ्ट में भी खाली प्लॉट है, राइट में भी खाली प्लॉट है और बैक साइड में भी खाली प्लॉट है, तो आप अपने प्लॉट को चौकोर करके, स्क्वायर करके building बना सकते हैं। जो एक्स्ट्रा जगह है वो आप खाली प्लॉट्स में छोड़ देंगे तो उससे आपको फ़ायदा जरूर मिलेगा। ऐसी building को आप बना सकते हैं। किस प्रकार से बना सकते हैं? इसमें आपके चारों कोने 90 एंगल, जितना स्पेस आपको मिलता है, जितना आप ले सकते हैं उसको 90 एंगल, जो ये रेड फ्रेम दिख रहा है आपको, इस प्रकार से चारों कोने 90 डिग्री के कर लेते हैं। और ये आपकी अपनी कंपाउंड वॉल होती है और नॉर्थ की भी जगह छूट जाती है, उसमें ईस्ट की भी जगह छूट जाती है और साउथ की भी जगह छूट जाती है, यानी छोड़ देते हैं। तो आप ऐसे प्लॉट के अंदर घर बना सकते हैं, वरना आपको ऐसा घर नहीं बनाना चाहिए। यदि आपके साउथ में building बनी हुई है, ईस्ट में building बनी हुई है, नॉर्थ में building बनी हुई है, तो आप ऐसी जगह को छोड़ेंगे तो उसके अंदर पानी मरेगा, पड़ोसी को भी परेशानी होगी और अपने को भी परेशानी होगी। तो ऐसी जगह आप ना खरीदें। आप ऐसी जगह खरीद चुके हैं तो ऐसी जगह को आपने तुरंत छोड़ देना चाहिए। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको लगता है सही है तो आप इस तरह के प्लॉट में इस प्रकार से सीधा करके, यानी चारों कोने 90 एंगल करके अपना घर बना सकते हैं। खरीदने जा रहे हैं तो मैं कहूँगा कि आप ऐसा प्लॉट ना खरीदें। जो बातें मैंने आपको इस वीडियो में बताई है उन बातों का आपने खास तौर पर ध्यान रखना है।
क्योंकि आप अपने प्लॉट को खरीदने के लिए जीवन की जमा पूंजी लगाने जा रहे हैं और आपकी जमा पूंजी सही जगह लग जाती है तो आपके घर के अंदर हमेशा खुशियाँ बढ़ेंगी और गलत जगह लग जाती है तो उसका पछतावा आपको उम्र भर रहेगा। तो इसलिए आप कोई भी प्लॉट खरीदते हैं तो प्लॉट को रेक्टेंगल होना चाहिए या स्क्वायर होना चाहिए। ऐसे प्लॉट हमेशा ही वास्तुशास्त्र में अच्छे माने जाते हैं। टेढ़े मेढ़े कोने घटे हुए बढ़े हुए प्लॉट अच्छे नहीं होते। मेरी यह वीडियो आपको पसंद आई तो मेरी इस वीडियो को आप अपने सर्कल में शेयर जरूर करें। आप अपनी किसी भी साइट के बारे में हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप अपनी साइट का मैप भेजकर हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। और आप हमें अपने यहाँ साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। ये सभी सेवाएं हमारी चार्जेबल रहेंगी, पेड रहेंगी। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।